हसनपूरा प्रखंड के अरंडा पंचायत में आबीद राज के नित्रित्व में रवीवार को समास सेवा में सैक्रो जरुवत मंदों के बीच रासन समागरी का वित्रन किया गया इस वित्रन में छेत्र के सैक्रो लोग सामिल होकर चावल, गेहु, चूरा, डाल, सबजी, तेल प्राप्त कर काफी खुस हुए है वहीं आबीद राज ने बताया कि हालात को देखते हुए या कदम उठाया गया है इसके बाद भी जब तक करोना जैसी महामारी को ले लोकडाउन बना रहेगा इस तरह लोगों को मदद मुहया कराए जाएगी आउसर पर जावेद आलम, गुड़ू, अपसर अली, नाहीद आलम, परवेज आलम, अफताब आलम, रियाज हासमी, आदी उपस्ती थे लाभुक में असलम, सौकत, सजनी चोहान, सबिलन खातुन, सुबाश ठाकूर, कमलावती देवी, दिलबहोरन खातुन, माजिल, बेचू, पंडित, जुमल, सहित, सैकरू लाभुक उपस्ती थे उन्होंने बताया कि दो तारिक से खाना बना कर हर जरूत मन लोगों को घर तक पहुचाया जाएगा क्माने की सब्सक्री डांगि अपने याःभी डेस्टेंप रखे लोग जहां आप लोह रह पर असाली हो आप लोगों कहीं होने में क्या कहीं पर भी जो भी रहे बड़ा सा दूरी बना करके रखे लोग थिक जाईड़ा, आप आईए दूरी बना के सब लोग रखिये सब रहे लोग आईए, आईए, लेजे खेता पर रहे लेगे अव लोग दो भीजिये प्रिस ने प्रिस लोग है लोग है लोग है लोग है लो जो फिर एक जान दिने कहा है है रिजुग आपने जाइए जाइए उसको के हुँ भी और चाहर भी जोनो भी बीजित लोई आओ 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 अपिछ अबनाला लोग नहीं नहीं ठोटी अपिछ नहीं रहना है अपिन भाल में यह पस नहीं रहना है सबते हैं सलाम लेक्म को साल कास्या हुआ कारा बाल इस परनसे ना कि लुएस यिडिविव करने हां हम लोक के तो रासन मिल गया है बहुत आद्मी को रासन मिला है हम लोग बहुत खुश है कि भाई इंको refund आगे में मिला और गरीबों को सहाइरा करे हम लोग जैख Psalm煮 आधमी को रासन में सोब कुछ मिला है हम लोग अनंद से खाएंगे आज का जो महौल है हमारे हिंदुस्तान का जो यह कोरोना के कारण समी लोग परिसान है अलाद बहुत खराब है देश के लिए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है जो लोग यह वीडियो देख रहे हैं जादा से जादा गरीब लोगों की मदद करें जो लोग डेली कमाते हैं देली खाते हैं जहसे एकसा वाला हो गया ठेला वाला हो गया इन लों की हाला ठीक नहीं है तो हम लोग जैसे क्या कि यह है कि दाल चावल चूड़ा तेल गेहुँ यह सब लोग पैकेट बना करके लोगों के घर पहुंचा रहे हैं और यहां से बाट भी रहे हैं तो आप लोग भी कोशिस करिए कि अपने अगल बगल महले वाले लोग के जुनकी जरूरत है उनको आप लोग भी पहुंचाईए